हेलो एवरीवन, आप सुन रहे हैं Mysteries in Hindi और उर्दू audio books चैनल। आज आप सुनेंगे cards on the table book का लास्ट चैप्टर। अब तक की कहानी में आपने सुना कि मिस्टर शैताना ने आठ लोगों को उसकी पार्टी में इनवाइट किया था। उनमें चार इन्वेस्टिगेटर्स थे और चार क्रिमिनल्स। उसी पार्टी में मिस्टर शैताना का मर्डर हो जाता है। हरक्यूल पायरोट के बताने पर कि आए हुए चारों गेस्ट पहले से ही कोई क्राइम किए हुए हैं, सुपरिंटेंडेंट बैटल, कर्नल रेस और मिसेस ओलिवर पायरोट के साथ मिलकर उन चारों गेस्ट के पुराने किए हुए क्राइम्स का पता लगाते हैं। चारों गेस्ट में से सिर्फ मेजर डेस्पार्ड ऐसा है जिसने किसी का मर्डर नहीं किया और एनी मेरेडिथ को चोरी की आदत है और जब मिसेस बेंसन उस पर शुबा करती है तो उसने मिसेस बेंसन का मर्डर कर दिया। मिसेस लॉरीमर ने कई साल पहले खुद के हस्बैंड का मर्डर किया था, जिसकी वजह कोई नहीं जानता। डॉक्टर रॉबर्ट्स ने भी मिस्टर एंड मिसेस क्रैडॉक को कत्ल किया था क्योंकि मिसेस क्रैडॉक ने उसका मेडिकल लाइसेंस जब्त कराने की धमकी दी थी। पिछले चैप्टर में पता चलता है कि मिसेस लॉरीमर ने सुसाइड कर ली है, जबकि हरक्यूल पायरोट को लगता है कि वो सुसाइड नहीं बल्कि किसी ने मिसेस लॉरीमर का मर्डर किया है। अब आगे। एनी और रोडा वेंडन कॉटेज के सिटिंग रूम में बैठे हुए थे। रोडा कह रही है, ओ एनी, तुम मेरी बात पर पूरा ध्यान दो और क्रॉसवर्ड पजल बाद में कर लो। हाँ, मैं तुम्हारी बात गौर से सुन रही हूँ, एनी ने कहा। तुम्हें पता है ना कि सुपरिंटेंडेंट आज आ रहे हैं। मैं चाहती हूँ कि तुम उन्हें बता दो कि तुमने मिसेस बेंसन के पास कंपेनियन की जॉब की थी और उस मिसेस बेंसन की एक्सीडेंटल के डेथ के बारे में भी। एनी का फेस एकदम सख्त हो गया। उसने कहा, पागल हो गई हो क्या तुम? मैं ऐसा क्यों बताऊंगी? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि पुलिस वो बात कहीं ना कहीं से मालूम कर लेगी और अगर बाद में पता चला तो अच्छा नहीं लगेगा कि तुमने पूछताछ के दौरान ये बात छुपाई है। खैर, अब बहुत देर हो चुकी है उन सब बातों के लिए, एनी बोली। ठीक है, मुझे लगता है कि मैं बेवकूफ़ों जैसी बातें कर रही हूँ, लेकिन तुम्हें किसी किस्म की भी सच्चाई पुलिस से नहीं छुपाना चाहिए, रोडा बोली।
मुझे नहीं लगता है कि उससे कोई फ़र्क पड़ेगा। वैसे भी तुम्हारे सिवाय ये बात किसी को भी नहीं मालूम है, एनी झिंझला कर बोली। कोमबेकर के सब लोग जानते हैं उस बात को, रोडा बोली। रोडा, तुम खामखा के उस बात को इतनी अहमियत दे रही हो, एनी ने फिर सख्ती से कहा। I am sorry, लेकिन मैं नहीं चाहती कि पुलिस तुम्हारे बारे में कोई गलत राय कायम करे, रोडा समझाते हुए बोली। तुम्हें लगता है कि पुलिस को इतनी पुरानी बातें कोई बताएगा? तुम्हारे सिवाय ये बात कोई नहीं जानता। एनी ने दोबारा ये अल्फाज कहे, लेकिन इस बार लहजा बहुत ही अजीब था। फिर भी एक बार सोच लो, रोडा बहुत आहिस्ता से बोली। उसने एनी की तरफ देखा। उसकी आंखों में गलती का एहसास था क्योंकि उसने ये बात मिसेस ओलिवर को बताई थी। एनी के फेस पर बहुत गहरी सोच थी और लग रहा था कि उसका दिमाग किसी प्लानिंग बनाने में उलझा हुआ है। रोडा ने बात बदलते हुए कहा, मेजर डेस्पार्ड भी आने वाले हैं आज। कितना मज़ा आएगा। वो कितने अट्रैक्टिव और अच्छे हैं। पता नहीं वो आज क्यों आ रहे हैं, एनी बोली। ओ एनी, वो तुम्हें बहुत लाइक करते हैं। उन्हें लगता है कि तुम ब्यूटीफुल और हेल्पलेस लड़की हो जिसे वो मुसीबतों से बचाकर खुश होना चाहते हैं, रोडा हंसते हुए बोली। उसने कभी नहीं कहा कि वो मुझे लाइक करते हैं। इनफैक्ट वो हम दोनों से ही अच्छी तरह मिलते हैं, एनी भी मुस्कुराते हुए बोली। पर वो तुम्हें पसंद है ना? रोडा ने पूछा। अगर वो तुम्हें पसंद नहीं है तो बोल दो, मैं अपना चांस ट्राई कर लूँगी, रोडा फिर से मजाक करके हंसते हुए बोली। मेरे ख्याल से वो तुम्हें ज़्यादा लाइक करते हैं, एनी बोली। इस बार भी उसकी आवाज़ बहुत अजीब हो गई थी, लेकिन रोडा ने कुछ महसूस नहीं किया। फिर एनी बोली, चलो हम नदी की तरफ चलते हैं। मगर रोडा बोली, डेस्पार्ड तो ग्यारह बजे आने वाले हैं और अब साढ़े दस बज रहे हैं। हम उनका इंतज़ार तो नहीं कर सकते यहाँ बैठे बैठे। हम मिसेस एस्टवेल से कह देंगे कि जब वो आए तो उन्हें मैसेज दे दे कि हम लोग नदी की तरफ गए हैं। एनी उठकर बाहर निकलते हुए बोली। रोडा को भी उठना ही पड़ा। दस मिनट बाद मेजर डेस्पार्ड वेंडन कॉटेज पहुंच गया। वो टाइम से पहले ही आ गया था, इसलिए जब उसे मालूम हुआ कि दोनों लड़कियां घर पर नहीं हैं, उसे बहुत हैरत हुई। उसे मिसेस एस्टवेल से पता चला कि वो दोनों नदी की तरफ गई हैं। वो भी बाहर निकला और खेतों का रास्ता पार करते हुए नदी की तरफ जाने लगा।
कुछ देर बाद वेंडन कॉटेज की बेल फिर बजी। मिसेस एस्टवेल ने दरवाज़ा खोला। सामने सुपरिंटेंडेंट के साथ एक छोटा फॉरेन से आया हुआ आदमी दिखाई दिया। सुपरिंटेंडेंट ने पूछा, क्या मिस मेरेडिथ घर पर है? नहीं, वो बाहर गई है। कहाँ, किधर गई है? सुपरिंटेंडेंट ने पूछा। वो नदी की तरफ गई है, मिसेस एस्टवेल ने कहा। सुपरिंटेंडेंट के साथ वाले आदमी ने फ़ौरन पूछा, क्या मिस डॉयस भी उसके साथ थी? हाँ, वो भी उधर ही गई है, हाउसकीपर मिसेस एस्टवेल ने बताया। और नदी की तरफ जाने का रास्ता? सुपरिंटेंडेंट ने पूछा। मिसेस एस्टवेल ने जल्दी से नदी तक जाने का शॉर्टकट बता दिया। वो दोनों भी नदी की तरफ खेतों को पार करके जाने लगे। पॉयरॉट बहुत तेज़ चल रहा था। क्या बात है मिस्टर पॉयरॉट, आप बहुत जल्दी में हैं? सुपरिंटेंडेंट ने पूछा। हाँ, मैं बहुत अनईजी फील कर रहा हूँ, पॉयरॉट ने जवाब दिया। कोई ख़ास बात? बैटल ने पूछा। पॉयरॉट ने सर हिलाकर कहा, यकीन के साथ तो कुछ नहीं कह सकता, लेकिन इस वक्त कुछ भी हो सकता है। आप किस बारे में बात कर रहे हैं? बैटल ने पूछा। ऐसे केसेस में कोई क्यों डरता है? पॉयरॉट ने उल्टा सवाल किया। आपके ख्याल से मिस मेरेडिथ को पता चल गया होगा कि उसकी दोस्त रोडा डॉयस ने मिस मिसेस ओलिवर को उसके साथ हुए एक्सीडेंट के बारे में बता दिया? सुपरिंटेंडेंट ने पूछा। वो एक्सीडेंट नहीं, मर्डर था। और जल्दी चलो, उससे पहले कि कुछ हो जाए, पॉयरॉट बोला। वो दोनों बहुत तेज़ी से नदी की तरफ बढ़ रहे थे। फिर एक मोड़ पर पॉयरॉट अचानक रुक गया। सुपरिंटेंडेंट की भी तेज़ आंखों ने सामने जाने वाले आदमी को देख लिया और उसके मुंह से निकला, मेजर डेस्पार्ड। डेस्पार्ड उन दोनों से दो सौ गज आगे था। दूर नदी में एक फ्लैट बॉटम वाली कश्ती में एनी और रोडा हंसते हुए बातें कर रही थी। दोनों में से किसी ने भी आने वाले रास्ते में से डेस्पार्ड और उसके पीछे पॉयरॉट और सुपरिंटेंडेंट को नहीं देखा था। और अचानक एनी का हाथ रोडा की तरफ बढ़ा और उसने रोडा को कश्ती से पानी में ढकेल दिया। गिरते गिरते रोडा ने एनी की स्लीव्स पकड़ ली और एनी का भी बैलेंस आउट हो गया, वो भी पानी में गिर गई। बैक वक्त दोनों लड़कियां पानी में डूब रही थी। देखा आपने, बैटल चिल्लाया, वो मेरेडिथ की बच्ची, उसने रोडा को धक्का देकर गिराया। ये उसका फोर्थ मर्डर है। वो दोनों नदी की तरफ तेज़ भागने लगे, लेकिन उन लोगों से भी आगे कोई था, डेस्पार्ड। बहुत तेज़ी से भागते हुए वो नदी के नज़दीक पहुंच गया था। माय गॉड, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, किसे बचाएगा वो? पॉयरॉट हैरत से बोला।
डेस्पार्ड नदी में कूद गया। वो स्ट्रेट तरीके से तैरते हुए सीधा रोडा की तरफ जा रहा था। बैटल भी एक और किनारे से नदी में कूद गया। डेस्पार्ड ने रोडा को नदी से बाहर निकाला। उसे किनारे पर छोड़कर वो फिर तैरते हुए एनी की तरफ गया। केयरफुल रहो यहाँ, बैटल ने कहा, यहाँ बहुत सारी समंदरी झाड़ियाँ हैं। वो दोनों उस स्पॉट पर पहुँच गए जहाँ एनी डूब रही थी। बड़ी मुश्किल से उन दोनों ने खींचकर उसे बाहर निकाला। जब वो लोग किनारे पर पहुँचे तो रोडा उठकर बैठ चुकी थी। उन लोगों ने एनी को किनारे पर रखा। आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन देना पड़ेगा, बैटिल बोला। डेस्पार्ड ने रोडा से पूछा, तुम ठीक हो? उसने आहिस्ता से कहा, तुमने मुझे बचाया, मुझे यकीन नहीं होता। फिर वो दोनों बैटल की आवाज़ से चौंक गए। वो कह रहा था, हम उसे नहीं बचा सके। थोड़ी देर बाद वो लोग ड्राइव करते हुए लंदन के आउटस्कर्ट्स तक पहुँच गए। सुपरिंटेंडेंट बैटल और पायरॉट आगे की सीट पर थे, जबकि रोडा और डेस्पार्ड पीछे की सीट पर। ये आप लोग क्या कह रहे हैं कि एनी ने मुझे जानबूझकर पानी में गिराया? रोडा हैरत से बोली। हाँ, उसने सब कुछ सोच समझ कर किया, पायरॉट बोला। लेकिन क्यों, क्या वजह थी? रोडा ने पूछा। पायरॉट ने सोचा, एक वजह जो मुझे मालूम है वो इस वक्त तुम्हारे साथ ही बैठा हुआ है। सुपरिंटेंडेंट ने रोडा को बताया कि मिस मेरेडिथ पहले मिसेस बेंसन को भी मार चुकी है और शायद उसे पता चल गया कि तुमने मिसेस ओलिवर को उसके बारे में बता दिया था। खैर, अब वो मर चुकी है तो हम उसकी बातें यहीं ख़त्म करते हैं, मगर वो तुम्हारे लिए अच्छी दोस्त नहीं थी, सुपरिंटेंडेंट ने कहा। कार पायरॉट के घर के सामने रुकी। पहले हम लोग यहाँ इसलिए आए हैं ताकि सब डिटेल्स जान सके, सुपरिंटेंडेंट ने रोडा और डेस्पार्ड को बताया। पायरॉट के सिटिंग रूम में मिसेस ओलिवर उन्हें वेलकम किया। वो डॉक्टर रॉबर्ट्स के साथ बैठकर शेरी पी रही थी। मिसेस ओलिवर ने पायरॉट से कहा, मिस्टर पायरॉट, जैसे ही मुझे आपका फ़ोन मिला, मैंने डॉक्टर रॉबर्ट्स को भी कॉल करके यहाँ बुला लिया। हाँ, मुझे बहुत कुछ मालूम करना है आप लोगों से। मैं यकीन नहीं कर सक रहा हूँ कि मिस मेरेडिथ ने इतने सारे मर्डर्स किए, डॉक्टर रॉबर्ट्स हैरत से बोला। हाँ, तीन मर्डर्स, वो भी बहुत चालाक मर्डरर थी। आज ज़रा सी उससे गलती नहीं हुई होती तो फोर्थ मर्डर भी सक्सेसफुल हो जाता, सुपरिंटेंडेंट ने कहा। हैरत अंगेज़, डॉक्टर रॉबर्ट्स बोला। और आज का दिन बहुत ही अजीब था। पहले वो मिसेस लॉरीमर का लेटर, फिर ये सब कुछ। क्या वो लेटर भी एक धोखा था?
ज़ाहिर सी बात है, उसने मिसेज़ लॉरीमर की तरफ़ से तीन लेटर्स लिखे और बताने की कोशिश की कि मिसेज़ लॉरीमर ने सुसाइड कर ली है, सुपरिंटेंडेंट ने कहा। लेकिन मिस्टर पॉयरॉट, आपको कैसे शुबा हुआ कि मिसेज़ लॉरीमर ने सुसाइड नहीं की? डॉक्टर रॉबर्ट्स ने पूछा। एक छोटी सी बातचीत जो मैंने मिसेज़ लॉरीमर की हाउसकीपर से की थी, पॉयरॉट ने लापरवाही से जवाब दिया। आपको मिस मेरेडिथ पर शुबा कब हुआ? डॉक्टर रॉबर्ट्स ने पूछा। पॉयरॉट ने हाथ उठाकर कहा, एक मिनट, मैं अपने तरीक़े से बताऊंगा। मिस्टर शैताना का मर्डर मिसेज़ लॉरीमर ने नहीं किया, मेजर डेस्पार्ड ने नहीं किया और मिस मेरेडिथ ने भी नहीं किया, वो बोला। फिर वो आगे झुककर बोला, तो डॉक्टर रॉबर्ट्स, मिस्टर शैताना का क़त्ल तुमने किया है। मैंने मिस्टर शैताना का मर्डर नहीं किया और न ही मिसेज़ लॉरीमर का। सुपरिंटेंडेंट, क्या तुम सुन रहे हो मिस्टर पॉयरॉट की बेवकूफ़ी की बातें? उसने पूछा। मुझे सुनना है कि मिस्टर पॉयरॉट क्या कहना चाहते हैं, सुपरिंटेंडेंट बोला। पॉयरॉट ने कहा, मुझे कई दिन से मालूम था कि कि मिस्टर शैताना का मर्डर तुमने ही किया है, लेकिन प्रूफ करना आसान नहीं था, जबकि मिसेज़ लॉरीमर का मर्डर अलग बात है। किसी ने तुम्हें ऐसा करते हुए देखा है। मेरे पास आई विटनेस है। ऐसा कुछ भी नहीं है। आप कुछ भी बकवास किए जा रहे हैं, डॉक्टर रॉबर्ट्स गुस्से से बोला। नहीं, मैं कोई बकवास नहीं कर रहा हूँ, पॉयरॉट ने कहा। उस वक्त सुबह के आठ बजे थे। तुम झूठ बोलकर कि तुम्हें कोई लेटर मिला है, मिसेज़ लॉरीमर के रूम में घुस गए। वो वहाँ नींद की टैबलेट्स की वजह से गहरी नींद सो रही थी। तुमने हाउसकीपर को गर्म पानी और दूसरी चीज़ें लाने के लिए भेज दिया। फिर तुम रूम में अकेले थे। उसके बाद क्या हुआ? शायद तुम नहीं जानते डॉक्टर रॉबर्ट्स, लेकिन कई विंडो क्लीनर्स की फर्म्स सुबह को काम करती हैं। ऐसे ही एक विंडो क्लीनर ने भी कुछ देखा था। पॉयरॉट आगे बढ़ा। डोर खोलकर उसने पुकारा, स्टीफन! एक लंबा बेढंगा आदमी जो कि विंडो चेल्सी विंडो क्लीनर का यूनिफॉर्म पहने हुए था, अंदर आया। पॉयरॉट ने उससे पूछा, क्या तुम यहाँ किसी को पहचानते हो? उसने डॉक्टर रॉबर्ट्स की तरफ इशारा किया। डिटेल में बताओ कि तुमने उसे कहाँ और कब देखा था, पॉयरॉट ने पूछा। आज सुबह आठ बजे चेन लेन में जो एक लेडी का घर है वहाँ। मैं सुबह विंडोज़ साफ़ कर रहा था। वो लेडी बेड पर सो रही थी। वो थोड़ी बीमार लग रही थी। ये आदमी अचानक अंदर आया था। मुझे लगा कि ये डॉक्टर है क्योंकि उसके उसने उस औरत के हाथ पर कोई इंजेक्शन जैसी चीज़ लगाई।
अब क्या ख्याल है डॉक्टर रॉबर्ट्स? पोयरोट ने पूछा। मैं तो उसे ठीक करने की कोशिश कर रहा था, डॉक्टर रॉबर्ट्स चिल्लाया। तुमने एवीपैन का इंजेक्शन दिया था जो कि वर्नॉल टैबलेट्स के बाद बहुत ही डेंजरस था। मैंने डिवीज़न सर्जन से कहा था और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से भी साबित हो गया कि उस इंजेक्शन से ही मिसेस लॉरीमर की मौत हुई थी, पोयरोट ने कहा। डॉक्टर रॉबर्ट्स, अब और झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे सामने मिस्टर एंड मिसेस क्रैडॉक की मौत का भी असलियत आ चुकी है, सुपरिंटेंडेंट ने कहा। ये दो नाम सुनते ही डॉक्टर रॉबर्ट्स की हिम्मत ख़त्म हो गई। वो चेयर पर धम से बैठता हुआ बोला, ठीक है, मैं सरेंडर कर रहा हूँ। मैंने ही बदमाश शैताना को मारा था और शायद उसी ने पुलिस को मिस्टर एंड मिसेस क्रैडॉक वाली बात बताई होगी। नहीं, मिस्टर पोयरोट ने बताया हमें, सुपरिंटेंडेंट ने कहा। डॉक्टर रॉबर्ट्स को अरेस्ट करके वहाँ से ले जाया गया। उसके बाद मेजर डेस्पार्ड ने पोयरोट से पूछा, क्या आप हमें डिटेल में बताएंगे कि आपने ये केस कैसे सॉल्व किया? ये केस में मैंने शुरू में ही ब्रिज के स्कोर्स देखकर डॉक्टर रॉबर्ट्स पर शुबा किया था क्योंकि जो भी शैताना को मारना चाहता था उसे चाहिए था कि दूसरे प्लेयर्स का ध्यान गेम से हटने नहीं देना। अगर बहुत ही इंटरेस्टिंग बाजी चल रही हो तो कोई भी कार्ड्स को छोड़कर इधर उधर नहीं देखता। इसीलिए डॉक्टर रॉबर्ट्स ने ग्रैंड स्लैम बिडिंग की और उस वक्त की जब वो डमी प्लेयर था। मिसेस लॉरीमर जो उसकी पार्टनर थी गेम में बिजी हो गई और दूसरे लोग भी उसे उस गेम को जीतने के लिए उसमें इन्वॉल्व हो गए। लेकिन जब मिसेस लॉरीमर ने मुझसे कहा कि उसने एनी मेरेडिथ को शैताना का मर्डर करते हुए देखा है तो मैं फिर से सोच में पड़ गया। फिर मुझे अंदाज़ा लगाना पड़ा कि उस दिन क्या हुआ होगा। एनी मेरेडिथ भी फायरप्लेस के नज़दीक गई। उसने देखा कि शैताना को किसी ने मारा है। वो ज़रा सा झुकी, अपना हाथ आगे बढ़ाकर उसने उस चमकीले हथियार को पकड़ा लेकिन जैसे ही उसे ख्याल आया कि यह मर्डर वेपन है उसने दस्ती से अपने फिंगरप्रिंट्स मिटा दिए और उसके हाथ कांप रहे थे। मिसेस लॉरीमर ने उसे ऐसा करते हुए देखा और समझी कि उसने ही शैताना को मारा है। मैं कभी डॉक्टर रॉबर्ट्स को पकड़वा नहीं सकता था अगर उसने मिसेस लॉरीमर को मारने की गलती नहीं की होती तो।
पर उसने मिसेज़ लॉरीमर को क्यों मारा? डेस्पार्ड ने हैरत से पूछा। पोयरोट ने फिर से बताना शुरू किया, उसे डाउट हो गया था कि सुपरिंटेंडेंट बैटल उसके पुराने क्राइम्स के बारे में जान गया है। पुलिस के पास उसके पुराने क्राइम्स के प्रूफ्स नहीं थे, लेकिन पुलिस मिस्टर शैताना वाले मर्डर में बहुत एक्टिव थी। इसीलिए उसने सोचा कि मिसेज़ लॉरीमर की तरफ से लेटर्स लिखकर सारा इल्ज़ाम मिसेज़ लॉरीमर पर डालकर उसे डिवीज़न सर्जन के आने से पहले ही मारकर सुसाइड केस बता दिया जाए। लेकिन उसे पता नहीं था कि सुसाइड के बजाय उस केस की असलियत बाहर आ जाएगी और एनी मेरेडिथ पर शुबा किया जाएगा। और जब मैंने उससे पूछा मिसेज़ लॉरीमर की हैंडराइटिंग के बारे में तो उसने फ़ौरन कह दिया कि वो मिसेज़ लॉरीमर की हैंडराइटिंग नहीं पहचानता। आखिर में जब उसके सामने प्रूफ्स लाए गए तब उसे हार कर अपने कार्ड्स टेबल पर डालने ही पड़े, पोयरोट ने कहा। थोड़ी देर तक बहुत खामोशी रही, फिर रोडा ने लंबी सांस लेकर कहा, अच्छा हुआ किस्मत से उस विंडो क्लीनर ने सब कुछ देख लिया। किस्मत? पोयरोट ने कहा। किस्मत जैसी कोई चीज़ नहीं होती। ये तो मेरे दिमाग के ग्रे सेल्स का कमाल है। वो विंडो क्लीनर नहीं, बल्कि मिस्टर जेराल्ड हेमिंगवे था जो कि एक यंग एक्टर है। मतलब ये कि कोई भी विंडो क्लीनर नहीं था और किसी ने भी डॉक्टर रॉबर्ट्स को क्राइम करते हुए नहीं देखा? रोडा हैरत से चिल्लाई। मैंने देखा था, अपने दिमाग की आंखों से, पोयरोट ने कहा। डेस्पार्ड ने हंसते हुए कहा, इसे मार कर देखते हैं रोडा, क्या इसका भूत आकर पता लगाता है कि किसने मारा है।